देखिए इतने सुपर सॉफ्ट हमारे अप्पे बने हैं, आप देख पा रहे हो। अभी मैं आपको खोल के भी दिखा रही हूँ। देखिए आप नज़दीक से देखिए, उसमें जो भी हमने सब्जियाँ डाली है वो पूरी दिखाई दे रही है। और इसका आवाज़ सुनिए आप, बाहर से जितने ही क्रिस्पी है उतने ही अंदर से सॉफ्ट है। तो आज हम ऐसा नाश्ता बनाने जा रहे हैं जो एक ही बेटर में से आप तीन टाइप के नाश्ते बना सकते हो। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं। जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप रवा, जिसको हम सूजी कहते हैं, वो सूजी ली है और एक कप में थोड़ा कम ऐसा हमने बेसन लिया है और उसमें हम दो कप छाछ मिलाएंगे। छाछ एक साथ में नहीं मिलानी है, धीरे धीरे उसको मिलाते जाना है और बेटर को हमें मिक्स कर लेना है। अभी उस बेटर को हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे और बाद में देखेंगे, ज़रूरत पड़ी तो हम उसमें थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। अभी देखिए इतनी सब्जी हमने ली है। अभी आगे मैं बताऊंगी कौन सी सब्जी हम कौन से नाश्ते में डालेंगे। देखिए हमारी सूजी जो है उसने पा, सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और वो फूल गई है। तो अभी हम हमारे बेटर में थोड़ा पानी डाल के उसको सही करेंगे। अभी उसको मिक्स करके, हमें बहुत पतला बेटर भी नहीं बनाना है। अभी उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरफ का हमें बेटर बनाना है। अभी हम इसी एक बेटर से तीन तरह का नाश्ता बनाएंगे। तो फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखना, ठीक है। तो अभी हम ये जो बेटर है उसका हम तीन हिस्से में उसको डिवाइड करेंगे। तो अभी हम पहले हमारे वड़े बनाएंगे जो बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो बड़े चमचे भर के बेटर लिया है। अभी उस बेटर में हम थोड़ा सा पालक डालेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे प्याज भी डाल सकते हो। फिर अदरक लहसुन की पेस्ट है, एक एक चम्मच गाजर डाला है। फिर कैप्सिकम डालेंगे, एक टमाटर, फिर थोड़ा नमक और ब्लैक पेपर पाउडर हम डालेंगे। यहाँ पे मैंने पालक के साथ हरी मिर्च भी डाली थी। अभी सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमारा हमने तेल गरम करने रखा था वो भी गरम हो गया है। तो इसे हम एक ही साइज़ के वड़े बना लेंगे। यहाँ पे मैं उसको दो बार तलूँगी। जैसे हम दाल वाले बनाते हैं, एक बार तल के फिर उसको थोड़ा प्रेस कर देंगे और जब वो ठंडा हो जाएंगे तो फिर हम वापस दूसरी बार तल लेंगे। तो उससे क्या होगा फ्रेंड्स, वो बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगे। बाहर से इतने क्रिस्पी रहेंगे और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होंगे। अभी इसको हमने चम्मच से उल्टा कर दिया है। अभी जितने अभी थोड़े से लाल कलर हो जाए तो हम उसको अभी निकाल लेंगे। तो एक बार हमने उसको तल लिया है। अभी हम उसको साइड में रखेंगे और जब वो ठंडे हो जाएंगे तो उसको प्रेस करके हम दोबारा तलेंगे। अभी हमने यहाँ पे उसके चीले बनाने हैं, जिसको पुडला भी बोलते हैं। तो उसके लिए मैंने दो चम्मच वापस बेटर ले लिया है। उसमें प्याज, कैप्सिकम, गाजर, हरी मिर्च, टमाटर और एक धनिया पत्ती डाली है। और यहाँ पे हम कच्चा आलू ले लेंगे, आधा आलू मैंने लिया है और कच्चा आलू लेके उसको ऐसे ग्रेट कर लेंगे, इससे उसमें अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। और हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसको थोड़ा पतला करेंगे। अभी यहाँ पे उसको अच्छे से यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे और थोड़ा और पानी डालेंगे और उसको थोड़ा सा पतला कर लेंगे। अच्छे से उसको मिक्स कर देंगे ताकि सारी सब्जियाँ जो है वो बेटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर मैंने यहाँ पे नमक और ब्लैक पेपर पाउडर डाला है और इसमें आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। अभी हमने यहाँ पे हमारा जो तवा है वो गर्म करने रख दिया है। अभी वो गर्म हो गया है तो हम उसमें हमारा एक चम्मच भर के बेटर डालेंगे और उसको ऐसे फैला लेंगे। हमें यहाँ पे उसको बहुत पतला डोसे की तरह नहीं बनाना है। अभी हमें इसे बेटर को पूरा फैला लेना है और उस पर यहाँ पे मैं थोड़ा चाट मसाला डाल रही हूँ। चाट मसाला डाल के आप चम्मच से उसको अच्छे से सेट कर दो। फिर उस पर थोड़ा सा तेल लगा लो और उसको अभी हम उसको पलट देंगे। तो आप देख पा रहे हो वो अच्छे से वो पलट जाएगा और बिल्कुल चिपकेगा भी नहीं। अभी हम उसको दूसरी साइड भी अच्छे से पका लेंगे। और अभी देखिए फ्रेंड्स, हमारा चिल्ला जो है वो बन के रेडी हो गया है। देखिए अभी इसमें सारी सब्जियां भी दिखाई दे रही है। अभी हम साइड में हमारे जो वड़े हैं उसके वापस दोबारा तलने के लिए हम तेल भी गरम करने रख देंगे। और मैंने ये वड़े ठंडे होने के बाद उसको थोड़ा प्रेस करके रख दिया है। जब तक तेल गरम होता है हम हमारे अप्पे बनाने के लिए बेटर ले लेंगे। अभी जो बचा है बेटर उसी में हम सब सब्जियां डाल देंगे। तो पहले, पहले मैंने यहाँ पे एक मिक्सी का जार लिया है जिसमें मैंने अदरक, हरी मिर्च और ग्रीन लहसुन लिया है। और उसमें हमने हमारे फ्रेश जो मटर होते हैं उसको डाल के उसका पेस्ट बना लिया है और वो पेस्ट हम उसमें डाल देंगे। फिर अभी हम जो भी सब्जियां बची है वो उसमें डाल देंगे। हरी मिर्च है, लहसुन है, फिर प्याज है, टमाटर, गाजर है और कैप्सिकम और ढेर सारा धनिया। ये सारी ये सब्जियां उसमें डाल के हम उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसको हमें गाढ़ा ही रखना है, बहुत पतला नहीं बनाना है। फिर हमें उसमें यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाले हैं, नमक और ये ब्लैक पेपर पाउडर। अभी इस बेटर को हमें मिक्स कर लेना है। और अभी हमने साइड में जो तेल रखा था मैंने उसमें वड़े हमारे फ्राई कर लिए हैं, तो हमारे वड़े अभी हो गए हैं। पर फ्रेंड उसको अभी आप टिश्यू में या कहीं पे भी मत डालना, ऐसे छन्नी लेना और उसमें डालना ताकि वो ऐसे ही क्रिस्पी बने रहे। वरना क्या होगा, आप टिश्यू पे ऐसे किसी पे भी पेपर नैपकिन पे डालेंगे तो वो सॉफ्ट हो जाएंगे। फिर यहाँ पे मैंने इनो लिया है और उस पर थोड़ा सा पानी डाल के हमारे बेटर में मिक्स कर दिया है। पानी डालने से इनो जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा और अच्छे से हमारा बेटर जो है वो फूल जाएगा। पर फ्रेंड्स, हमें इनो मिला के फिर बेटर को रखना नहीं है, हमें सीधे ही उसको यूज़ कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे गैस पे अप्पा की जो पेन होती है वो चढ़ा दी है, वो गर्म हो गई है तो हम उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और हमारा जो बेटर है वो उसमें थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे सभी में एक एक चम्मच बेटर डाल दिया है और अभी हम उसको मीडियम टू लो फ्लेम पे उसको पकने देंगे। अभी उसको थोड़ी देर ढक देंगे, फिर थोड़ा सा तेल उसमें लगाएंगे और थोड़ी देर उसको ढक देंगे। अभी आप देख रहे हो, मैं उसको ज़रा पलटा के देखती हूँ। देखिए कितने अच्छे हमारे अप्पे हो गए, एक साइड अच्छे से हमारा पक गया है। फिर मैंने सारे ही ऐसे पलटा लिए हैं और वापस उसको ढक के दो मिनट के लिए हमें उसको पका लेना है। देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड हमारे अप्पे बिल्कुल पक के रेडी हो गए हैं। तभी हम उसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अभी आप देखो कितने अच्छे हमारे अप्पे बने हैं। देखिए सारे की सारी सब्जियां उसमें दिखाई दे रही है और टेस्ट यकीन मानो फ्रेंड्स इतना अच्छा आएगा कि आप एक बार बनाओगे तो बार-बार उसको बना के खाओगे। फ्रेंड्स, अभी आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना और जो बेल आइकन है उसको दबा देना ताकि मेरे जो भी नए वीडियो आते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और आप उसको देख पाओ। Thank you for watching.